Hello everyone, good morning, नमस्कार। agriculture adda247 में मैं मीनाक्षी राठी आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो फ्रेश फ्रेश मॉर्निंग है और बहुत एनर्जी के साथ हमें जो है आज के एमसीक्यूज करने हैं। आज का लेवल थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा, but don't worry, I think मेरे बच्चे काफ़ी होशियार हैं, कर लेंगे, राइट। तो चलिए फटाफट से क्लास को ज्वाइन कीजिए ताकि हम अपनी क्विज जो है स्टार्ट कर सके। और जो भी लोग हमारे साथ यहाँ पर नए जुड़ रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि हमारी नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंचे। जिन लोगों ने अड्डा की ऐप डाउनलोड नहीं की है, they can download the app from the Play Store. Play Store में जाके आप टाइप कर सकते हैं ADDA247। इस ऐप में आपको करंट अफेयर्स मिलते हैं, जॉब अलर्ट्स मिलते हैं, साथ ही साथ अपने सब्जेक्ट रिलेटेड क्विज भी आप इसमें प्रैक्टिस कर सकते हैं। और ये जो आज हमारी क्लास है, तो चलिए पहले फटाफट जुड़िए, फिर देखते हैं आज की क्लास कैसी रहने वाली है। पहले से क्यों बताएं, है ना। चलिए, और तब तक हम बैचेस के बारे में बात कर लेते हैं। तो आप सभी को पता है आपके बैचेस जो हैं IBPS SO का मेन और प्री दोनों के जो बैचेस हैं वो शुरू हो चुके हैं। तो जो भी बच्चे बैंकिंग के लिए टारगेट कर रहे हैं, एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर के लिए टारगेट कर रहे हैं, they can join us. Adda247 की वेबसाइट पर जाकर आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो IBPS SO में आपको दो बैचेस दिखाई देंगे, एक बैच प्री और मेंस दोनों ही सब्जेक्ट्स को कवर करेगा और एक बैच आपको इस तरीके का दिखेगा जिसमें केवल मेंस बैच होगा, यानी कि केवल एग्रीकल्चर जिसमें हम पढ़ेंगे, जो आपका मेंस के सब्जेक्ट होते हैं। तो जैसे आपको अपनी प्रिपरेशन करनी है उसके अकॉर्डिंग आप चूज कर सकते हैं। IBPS SO का जो ये बैच है इसकी आपकी एनरोलमेंट की फीस रहेगी 2299 अगर आप कोड का यूज करते हैं which is Y448, ठीक है। तो Y448 का अगर यूज करेंगे तो ये 2299 का पड़ेगा, अदरवाइज ये बहुत महंगा पड़ने वाला है। दूसरी तरफ मेरे महापैक है। महापैक एक सब्सक्रिप्शन जैसा होता है, जैसे आप डिश टीवी का सब्सक्रिप्शन लेते हैं, एक बार सब्सक्रिप्शन ले लिया उसके बाद ऑल थ्रू द ईयर पूरे साल आप इसकी कोई भी क्लास अटेंड कर सकते हैं, चाहे IBPS SO की तैयारी कर रहे हैं, FCI की तैयारी कर रहे हैं, नाबार्ड की तैयारी कर रहे हैं, RRB SO की तैयारी कर रहे हैं, ये सभी क्लासेस इसमें आपको अवेलेबल होती है। इसका ऑफर प्राइस क्या है, 7359 है, सात हज़ार तीन सौ उनसठ। चलो कुछ कुछ हिंदी मुझे आ गई है, हैं? तो ये इसका ऑफर प्राइस रहेगा। अगेन अगर आप कोड का यूज करते हैं which is Y four four eight, चार प्लस चार आठ होते हैं। तो आज की क्लास में बच्चों हम entomology के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने वाले हैं। सो फार अब हम थोड़ा सा ये है कि मिक्सचर में ना बच्चों को कम समझ आता है, तो अब सब्जेक्ट वाइज हम करेंगे, राइट। तो हम हॉर्टिकल्चर के जैसे पिछली क्लास में किए थे, उससे पिछली क्लास में हमने जेनेटिक्स प्लांट ब्रीडिंग के किए थे। आज हम entomology के एमसीक्यूज जो है प्रैक्टिस करेंगे। क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा अप है, थोड़ा सा हायर है, बट I hope मेरे बच्चे इंटेलिजेंट हैं and they are going to answer और enjoy the quiz. So let's get started, करते हैं शुरुआत। तो सबसे पहले यार क्वेश्चन तो काफी लंबा चौड़ा है, चलिए पढ़ लेते हैं इस क्वेश्चन को एक बारी। Example of some density independent mortality factors of insect population. देखिए इंसेक्ट पॉपुलेशन जो बढ़ रही है, है ना, उसको घटाने के लिए आप कुछ केमिकल कंट्रोल्स का यूज करते हैं, कभी बायो कंट्रोल का यूज करते हैं, कभी कल्चरल कंट्रोल का करते हैं। तो ऐसे कौन सी चीजें हैं जो आ, इनकी पॉपुलेशन डेंसिटी से इंडिपेंडेंट होती है, यानी कि उसको वैसे ही काम करना है चाहे इंसेक्ट की पॉपुलेशन डेंसिटी कितनी भी हो, चाहे एक लीफ पे दस इंसेक्ट बैठे हैं, चाहे एक लीफ पे एक ही इंसेक्ट बैठा है, इसको जैसा काम करना है ये वैसा ही काम करेंगे। तो इंसेक्ट मॉर्टेलिटी यानी कि इंसेक्ट को मारने के लिए कौन से फैक्टर्स हैं जो आपके पॉपुलेशन इंडिपेंडेंट है, पॉपुलेशन की डेंसिटी पर ये नहीं आधारित होते हैं। चलिए first is predator, parasitoids and pathogens. Predators हैं, पैरासिटॉइड्स हैं, पैथोजेंस हैं, इनके यूज से आप ये काम कर सकते हैं। Predators, chemical insecticides and specific competition को यूज करके कर सकते हैं। Chemical insecticides, hurricanes, temperature extremes, hot and cold, इनको यूज करके आप जो है इसकी पॉपुलेशन को डाउन कर सकते हैं। केमिकल इंसेक्टिसाइड्स, फ्लड और इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशन। तो इनमें से कौन से ऐसे जो कॉम्बिनेशन है जो इंसेक्ट की डेंसिटी पर डिपेंड नहीं होगा? So answer will be C, C will be your answer. देखिए अगर हम प्रीडेटर, प्रे या पैरासिटॉइड्स की बात करें तो ये बिल्कुल इंसेक्ट की पॉपुलेशन पर, डेंसिटी पर डिपेंडेंट होता है ना। अगर प्रे बहुत ज़्यादा है, प्रीडेटर कम है, तो वो इतना कंट्रोल नहीं कर पाएगा उस चीज़ को। ऐसा ही पैरासिटॉइड्स में है। तो ये इनकी पॉपुलेशन के नंबर पर बहुत डिपेंड करता है, चाहे पैरासिटॉइड्स हैं, पैरासाइट्स हैं, पैथोजन हैं, प्रीडेटर्स हैं।
लेकिन केमिकल कंट्रोल डिपेंड नहीं करेगा कि इंसेक्ट के कितने नंबर हैं, राइट। तो अगर हमने केमिकल डाला है, उस केमिकल के कंट्रोल में इंसेक्ट आएगा तो वो मरना ही मरना है, डजेंट मीन उसकी पॉपुलेशन डेंसिटी कितनी है। तो केमिकल इंसेक्टिसाइड्स, हरिकेन्स हैं यानी कि फ्लड्स अगर आ जाते हैं, नेचुरल कैलामिटी कोई भी आ जाती है, तो नेचुरल कैलामिटी में तो सबको ही डिस्ट्रॉय होना है, तो वो ऑफ कोर्स क्या है, पॉपुलेशन इंडिपेंडेंट मॉर्टेलिटी होती है। So C will be your combination. चलिए चलते हैं आपके अगले क्वेश्चन पर। Uh, which of the following responses occurs when predator interact with prey population? जब प्रेडेटर और प्रे की इंटरैक्शन होती है तो क्या होता है? एक न्यूमेरिकल रिस्पॉन्स होता है, फंक्शनल रिस्पॉन्स होता है, लैग इफेक्ट होता है, या फिर बोथ ए एंड बी। देखिए प्रेडेटर और प्रे यानी कि प्रेडेटर जो uh, कैच करके मार के उसको खाने वाला है, प्रे जो कैच हो रहा है, जो मर रहा है, वो प्रे है। तो इनका जब इंटरैक्शन होता है तो क्या होगा, दो चीजें होंगी, functional response and numerical response. Functional response का क्या मतलब होता है, जितना टाइम एक प्रेडेटर उस प्रे को दे रहा है, उसको कैच करता है, उसके पीछे भागता है, अपनी एनर्जी लगाता है, उसे कैच करता है, तो ये फंक्शनल रिस्पॉन्सेज हैं, right. Second is numerical responses, किसकी पॉपुलेशन ज्यादा है, अगर प्रे की पॉपुलेशन ज्यादा है तो प्रेडेटर उसको कंट्रोल नहीं कर पाएगा, प्रेडेटर की पॉपुलेशन ज्यादा है तो प्रे जो है कम हो जाएंगे। तो इसमें दो टाइप के रिस्पॉन्सेज आएंगे, न्यूमेरिकल रिस्पॉन्स आएंगे और फंक्शनल रिस्पॉन्स आएंगे। तो ये क्या है, ये है आंसर ए एंड बी, ठीक है। चलिए बताइए अब ये आंसर क्या हो गया, डी जो है आपका आंसर हो गया है, ठीक है। चलिए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, which is question number 3, तीसरा क्वेश्चन, ठीक है। An example of an biological control against insect is the use of example of biocontrol agent. तो बायो कंट्रोल में आप किसका यूज करेंगे, हर्बिसाइड का यूज करेंगे, पेस्टिसाइड का यूज करेंगे, वाइल्ड लाइफ रिफ्यूजीज का यूज करेंगे, या फिर सेक्स हार्मोन्स का यूज करेंगे। तो इंसेक्ट के बायो कंट्रोल के लिए आप इनमें से कौन सा जो ऑप्शन है वो चुनेंगे उनके बायो कंट्रोल के लिए, ए, बी, सी या फिर डी, बताइए फटाफट से। So the answer is D, yes, sex hormones.
So it is D sex hormones. तो सेक्स हार्मोन्स जो है बायो कंट्रोल एजेंट के अंदर आते हैं। देखिए जब भी आप किसी भी ऐसे प्रोडक्ट का, किसी ऑर्गेनिज्म का यूज करते हैं या ऐसे प्रोडक्ट का यूज करते हैं जो आपका ऑर्गेनिज्म से मिल रहा है, तो ये सब जो है बायो कंट्रोल में आता है। ठीक है, तो सेक्स हार्मोन्स जो है बायो कंट्रोल के अंडर आता है। D is the right answer. चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार, फोर पर। As human consumer becomes less tolerant to insect damage, the economic threshold for fruit or pest is likely to be. देखिए जनरली uh, जो है ह्यूमंस uh, बहुत ही लेस टॉलरेंट हो गए हैं टुवर्ड्स एनी इन्फेस्टेशन। ठीक है, अगर मैं अपने खेत में दो कीड़े भी देख लेती हूँ तो मुझे बर्दाश्त नहीं होता और मैं केमिकल छिड़कना शुरू कर देती हूँ कि बस ये दो से चार ना हो जाए, मुझे इससे पहले इनको इरेडिकेट करना है, है ना। तो ये मेरी लेस टॉलरेंस है टुवर्ड्स द डैमेज कि मैं डैमेज इतनों सा भी बर्दाश्त नहीं करती। लेकिन क्या इस मेरी टॉलरेंस की वजह से इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल पर क्या इफेक्ट पड़ेगा? इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल क्या होता है? वो लेवल जब हम ये मानते हैं कि ये इंसेक्ट या ये डिजीज जो है इतना नुकसान कर रही है कि अब हम जो इसमें पैसा लगाएंगे इसके कंट्रोल के लिए वो कम होगा, अदरवाइज यील्ड लॉसेस जो है वो ज़्यादा हो जाएंगे। तो ये होता है इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल। अगर वो एक दो टमाटर आपके पूरे फील्ड में खराब कर देते हैं तो भैया इससे आपका इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर वहीं दस किलो की बात आती है तो फर्क पड़ता है, है ना। तो ये होती है इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल। तो बताइए इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल इंक्रीज होगी, डिक्रीज होगी, रिमेन्स सेम और नो वे टू टेल, या फिर कोई like you can not tell. So the answer is remains same. ये सेम रहेगी। क्यों रहेगी सेम? देखिए ये मेरी पर्सनल चॉइस है या पर्सनल टॉलरेंस है कि मुझसे दो या तीन इंसेक्ट भी अपने फील्ड में बर्दाश्त नहीं हो रहे, मैं उन्हें इरेडिकेट करना चाह रही हूँ, मैं उन पे केमिकल्स यूज़ कर रही हूँ, लेकिन इससे जो इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल है वो कम या ज़्यादा नहीं होता है। जो फैक्ट है वो फैक्ट है। तो फैक्ट क्या है कि जब इतने जब पॉपुलेशन होगी तभी इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल जो है आएगा, उसी के बाद हमें इसे कंट्रोल करना चाहिए। तो वो चीज़ वहीं पर रहेगी, मैं उस लेवल तक नहीं पहुंच रही हूँ, ये मेरी पर्सनल कमी होगी। तो इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल जो है सेम रहेगी। तो B will be your answer. चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पर। Very good morning Bhumika, Nandini. Which of these is not considered an insect growth regulator? इनमें से कौन सा जो है इंसेक्ट ग्रोथ रेगुलेटर में काउंट नहीं होता है? Synthetic pyrethroids, juvenile hormone analogues, chitin inhibitor, ecdysteroids. इनमें से कौन सा है जो ग्रोथ रेगुलेटर नहीं है, यानी कि इंसेक्ट के ग्रोथ में उसका कोई रोल नहीं होता है? ए, बी, सी या फिर डी।
प्रणाम फिटनेस फ्रीक। चलिए बताइए फटाफट से। यस, तो क्या होगा इसका answer? Synthetic pyrethroids. Synthetic pyrethroids का कोई रोल नहीं होता है इंसेक्ट के ग्रोथ में। किस किस का होता है भाई? जुवेनाइल हार्मोन मैंने आपको पढ़ाया है, मॉल्टिंग के टाइम होता है ना, तो उसका एनालॉग भी वही काम करेगा जो जुवेनाइल हार्मोन का काम है। काइटिन इनहिबिटर है तो वो काइटिन, अ, जो आपका, अ, प्रोसेस होता है उसको इनहिबिट करता है, तो इसका रोल भी होता है उसके ग्रोथ रेगुलेशन में। एक्डाइसिन हार्मोन का, अ, जब स्टेरॉइड बनाया जाएगा तो एक्डाइसिटेरॉइड्स कहा जाएगा, तो इसका भी जो है रोल होता है इंसेक्ट की ग्रोथ में। रोल किसका नहीं होता है? सिंथेटिक पायरिथेरॉइड्स का कोई रोल नहीं होता है। तो ऐसे क्वेश्चंस में आपको एलिमिनेशन से खेलना है। हमें नहीं पता सिंथेटिक पायरिथेरॉइड्स क्या होता है, लेकिन हमें ये तीन पता है, मॉल्टिंग के टाइम हमने इनको पढ़ा है, ठीक है। जब तीन पता है तो आंसर क्या होगा? चौथा ही होगा, विच इज ए। चलिए, so A will be your answer. चलिए अगला question, question number 6, organophosphate and carbamates insect, uh, insecticides worked by disrupting an insect. Organophosphate और कार्बामेट जो केमिकल्स हैं, जो इंसेक्टिसाइड हैं, ये इंसेक्ट यानी कीड़े पर कैसे प्रभाव डालते हैं? इनके डाइजेस्टिव सिस्टम को, अ, हैम्पर करते हैं, यानी कि इनके जो पाचन, अ, जो भी होगा डाइजेस्टिव सिस्टम का, I don't know क्या कहेंगे, तो उनके डाइजेस्टिव सिस्टम को अफेक्ट करने वाले हैं, उस पर इनका रोल होता है, या नर्वस सिस्टम को इफेक्ट करते हैं, या फिर रेस्पिरेटरी सिस्टम को इफेक्ट करते हैं, या एंडोक्राइन सिस्टम को इफेक्ट करते हैं। तो जो ऑर्गेनोफॉस्फेट्स हैं या जो कार्बामेट्स होते हैं, ये इंसेक्ट के नर्वस सिस्टम पर इफेक्ट डालते हैं। सो आंसर क्या होगा? बी जो है आपका आंसर होगा, नर्वस सिस्टम। तो बी जो है आपका आंसर होगा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, which is question number 7. The sterile male technique would properly not work well for an insect pest whose. देखिए स्टेराइल मेल टेक्निक क्या होती है? ये एक टेक्निक है जिसकी वजह से पॉपुलेशन, अ, इंसेक्ट की पॉपुलेशन को जो है कम रखा जा सकता है। तो इसमें हम क्या करते हैं, हम मेल्स को लैब्स में स्टेराइल करके, अ, एनवायरनमेंट में रिलीज कर देते हैं। तो इससे क्या होगा, मेल्स हमारे स्टेराइल हैं तो फीमेल्स उनके साथ, अ, जो है रिप्रोड्यूस नहीं कर पाएगी, ठीक है, रिप्रोड्यूस नहीं कर पाएगी, आगे प्रोजनीज कम बनेगी, तो इनकी जो पॉपुलेशन है वो एक लेवल से कम रह जाएगी, ठीक है। तो ये, अ, पॉपुलेशन से जैसे कम रह जाएँगी, तो, अ, किस इंसेक्ट पॉपुलेशन में आप ये मेथड यूज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल है पॉपुलेशन इन एक्सट्रीमली अबंडेंट, जो पॉपुलेशन ऑलरेडी बहुत ज़्यादा है नंबर में, उसमें आप ये यूज नहीं कर सकते हैं।
Individuals are easily mass reared. Individual, अ, जो है, अ, जिनको बहुत जल्दी आप जो है मास रियरिंग उनकी कर सकते हैं, यानी कि उनका पालन पोषण आप आर्टिफिशियली कर सकते हैं। Females mate only once in their life cycle. अगर फीमेल्स केवल एक ही बार मेट करती हैं मेल से, तो ऐसे इंसेक्ट्स में हम मेल स्टेरिलिटी टेक्निक को यूज नहीं कर सकते हैं। Males are very strong flyers, या फिर जिसमें मेल, अ, तेजी से उड़ते हैं उनमें हम ऐसा नहीं कर सकते हैं। So the answer is A, population is extremely abundant. जब पॉपुलेशन एक्सट्रीमली अबंडेंट है, ऑलरेडी बहुत ज़्यादा है, तो आप कितने मेल्स पकड़ पकड़ के उन्हें स्टेराइल करेंगे, it is a difficult task. तो ऐसी पॉपुलेशन में जो है हम मेल स्टेरिलिटी टेक्निक को यूज नहीं कर सकते हैं। So A will be your answer. चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। Which of these is an unbiased sampling strategy? इनमें से कौन सी जो है एक अनबायस्ड सैम्पलिंग स्ट्रेटजी है? तो अनबायस्ड सैम्पलिंग स्ट्रेटजी का क्या मतलब है? ऐसी स्ट्रेटजी जिसमें आप किसी बायसनेस की तरफ नहीं जाते, आप भेदभाव नहीं करते हैं कि भैया मुझे ये पसंद है तो इसको थोड़ा एक्स्ट्रा ले लेते हैं, है ना। आपके, अ, मान लीजिए क्लास में कुछ फेवरेट स्टूडेंट्स होते हैं, तो उसमें आप लो-, अ, कहेंगे भैया मैं, मेरे को तो ये पसंद है, मैं अपना टिफिन इसी के साथ शेयर करूंगा, इसके साथ शेयर नहीं करूंगा। तो ये क्या है, बायसनेस है, यानी कि भेदभाव है। तो अगर हमें कोई भी पसंद या नापसंद नहीं है, हम उस चीज़ पर कोई भेदभाव नहीं कर रहे हैं सैम्पलिंग करते वक्त, यानी कि किसी भी चीज़ का सैंपल लेते वक्त, ठीक है, तो इसको कहते हैं अनबायस्ड सैम्पलिंग। तो अनबायस्ड सैम्पलिंग के कौन से कौन से जो है मेथड्स हो सकते हैं, बताइए। अनबायस्ड सैम्पलिंग के कौन से कौन से मेथड्स हो सकते हैं, चलिए बताइए। Yes, so answer is D, none of the above. तो इसमें, अ, आपके कोई भी जो है सैम्पलिंग के मेथड्स ही नहीं है। लाइट ट्रैप्स है, स्टिकी ट्रैप्स हैं, ये आपके ट्रैप्स होते हैं इंसेक्ट को पकड़ने के लिए, राइट। तो लाइट ट्रैप में कैसे पकड़ते हैं, जब रात को जो इंसेक्ट, अ, जो है एक्टिव रहते हैं उनके लिए लाइट ट्रैप यूज किया जा सकता है। वो लाइट की तरफ अट्रैक्ट होंगे और वो ट्रैप में फंस जाएंगे, राइट। स्टिकी ट्रैप जो है जनरली आपकी वाइट फ्लाइज के लिए यूज किया जाता है। तो यानी कि एक जो इसका साइड होता है, जैसे आपकी टेप होती है, स्टिकी होता है, चिपचिपा होता है, और उसको लेते हुए हम ऐसे पूरे फील्ड में घुमा लेते हैं, जो, अ, इंटर रो डिस्टेंस होता है ना, इधर प्लांट है एक की रो है, इधर प्लांट की रो है, जो ये डिस्टेंस है इसमें हम उस कपड़े को, उस बैनर को लेके जो है घूम सकते हैं। तो जितने भी इंसेक्ट वहाँ उड़ रहे होंगे वो उस बैनर पर चिपकते जाएंगे स्टिकी ट्रैप पर, और, अ, इनकी पॉपुलेशन थोड़ी सी रिड्यूस की जा सकती है। ठीक है, तो ये जो है आपके पॉपुलेशन कंट्रोल के मेथड हो सकते हैं, लेकिन सैम्पलिंग मेथड्स नहीं है। So answer is D, none of the above. चलिए, मॉर्फोलॉजिकल और chemical factors in plants adversely affect insect behaviour. जो कोई भी या तो मॉर्फोलॉजिकल फीचर ऐसा है या कोई केमिकल फीचर उस प्लांट में ऐसा है कि वो, अ, इंसेक्ट्स को नहीं अच्छा लग रहा है या इंसेक्ट के बिहेवियर को चेंज कर रहा है, तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? ठीक है, तो जब भी आप, अ, कोई भी प्लांट देखेंगे, जैसे कि कहा जाता है कि अगर लीव्स पर हेयर ज़्यादा हैं तो इंसेक्ट उसको प्रीफर नहीं करते खाने के लिए। ठीक है, तो ये कॉटन में देखा गया है। तो इस तरीके की कोई भी एक्टिविटी है या क-, या किसी, अ, प्लांट में जो है कुछ केमिकल्स ऐसे हैं, जैसे कि कॉटन में ही अगेन अगर गॉसिपॉल कंटेंट ज़्यादा होता है तो इंसेक्ट उसको प्रीफर नहीं करते हैं। तो इस तरीके के जो केमिकल और मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस होते हैं जिसकी वजह से इंसेक्ट उस प्लांट पर फीड करना प्रीफर नहीं करता है, तो इसको हम क्या कहते हैं? एंटीजिनोसिस। क्या कहते हैं? एंटीजिनोसिस कहते हैं, राइट। चलिए चलते हैं अपने टेंथ क्वेश्चन पर। Which of these is likely to be regarded as the most useful biological control agent? इनमें से कौन सा जो है most useful biological control agent है? एक बीटल जो कुडजू पर फीड करती है, कुडजू जो है आपका एक वीड प्लांट है। Parasite of lady, uh, beetles, lady beetles के जो पैरासाइट होते हैं। प्रिडेटर्स ऑफ रॉबर फ्लाई, जो रॉबर फ्लाइज पर प्रिडेटर करते हैं यानी कि उनको खाते हैं। A viral pathogen of lace wings, lace wing bugs के जो पैथोजेंस हैं वो बायो कंट्रोल के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इनमें से सबसे ज्यादा बायोलॉजिकल कंट्रोल के लिए कौन से जो है, अ, इंपॉर्टेंट है? What are the example which is important from biological point of view? बताइए। हाँ हाँ, बट फिर भी जरूरी थोड़ी ना है कि आप चीटिंग करें, आप अपनी तरफ से बताइए what could be the answer. आज मैम से हो गई गलती। तो ए जो है आपका आंसर होगा, which is, uh, जो बिटल्स हैं जो आपके कुडजू यानी कि एक, uh, वीड प्लांट है उस पर फीड करती है, ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि इसको, uh, अदरवाइज जो है, uh, कंट्रोल करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। So Damini is asking what is, uh, malaise trap.
स्पेलिंग तो गलत हो सकती है वैसे, मैलेज ट्रैप, ठीक है। तो मैलेज ट्रैप क्या होता है? फील्ड में एक छोटा सा टेंट लाइक बना दिया जाता है, जैसे आप टेंट हाउस बनाते होंगे बचपन में अपने घर में चुन्नियों से, इस तरीके से एक छोटा सा टेंट हाउस एक कोने में बना दिया जाता है फील्ड पर ही। इसमें जो है आ, कुछ फ्यूमिगेशन कर दिए जाते हैं, जिसकी जो इंसेक्ट है इसमें जो अट्रैक्ट होते हैं और उसमें घुसते जाते हैं और मरते जाते हैं। इस तरीके का कुछ इसमें प्रोसेस होता है। बहुत डिटेल में इसका मुझे भी नहीं पता है, ठीक है। चलिए, to which of these groups do pathogens belong? Pathogens कौन से ग्रुप से बिलोंग करते हैं? वायरसेस एंड बैक्टीरिया से बिलोंग करते हैं, प्रोटोजोआ एंड फंजाई से बिलोंग करते हैं, बैक्टीरिया एंड प्रोटोजोआ से बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? Of course all of the above. कुछ पैथोजेंस वायरल होते हैं, कुछ बैक्टीरियल होते हैं, कुछ फंगस से रिलेटेड होते हैं, कुछ प्रोटोजोअन से रिलेटेड होते हैं। तो आंसर क्या होगा? All of the above will be the answer. चलिए चलते हैं, pest outbreak tends to occur when. Pest outbreak कब हो सकता है? पेस्ट आउटब्रेक क्या होता है? पेस्ट आउटब्रेक का मतलब है एकदम से उसकी पॉपुलेशन बहुत ज्यादा बढ़ जाना। तो पेस्ट की पॉपुलेशन एकदम से बहुत ज्यादा कब बढ़ सकती है? जब क्रॉप प्लांट्स मोनोकल्चर में हो, यानी कि पूरे शहर में, पूरे स्टेट में वही क्रॉप उग रही है, मोनोकल्चर हो रहा है। Second is natural enemies are imported from abroad, या उनके नेचुरल एनिमीज जो हैं, जो उनके दुश्मन हैं, जो उन पर खाते हैं, फीड करते हैं, उनको हम अब्रॉड से लेकर आए, तब इनकी पॉपुलेशन जो है बहुत एब्रप्टली इंक्रीज हो सकती है। Farmers switch to new crop, farmers नई क्रॉप्स के लिए स्विच करते हैं, या फिर all of the above. So very simple, of course क्या होगा इसका आंसर आपका? All of the above. Sorry, all of the above नहीं होगा। Crops are planted in monoculture, crops that planted in monoculture, ठीक है। तो मोनोकल्चर में क्या होगा, पूरे स्टेट में अगर एक ही क्रॉप लगी हुई है तो भैया ऑफ कोर्स इस पेस्ट को बहुत सारा खाना मिलने वाला है खाने के लिए। तो ये ऐसे में क्या होगा, मोनोकल्चर की वजह से इसका बहुत आउटब्रेक होगा, इसकी पॉपुलेशन बहुत अच्छे से इंक्रीज होगी, क्योंकि इसको पूरा अपना जो है खाना पीना मिल रहा है, राइट। तो चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर।
हाँ, आज आप सभी लोग चीटिंग कर सकते हैं। आज मैम आंसर को छुपाना भूल गई है, बट कोई बात नहीं। क्विज जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन जो है काफ़ी अलग है और थोड़ा सा लेवल भी डिफिकल्ट मैं इसको मानती हूँ, क्योंकि हम जनरली क्या है इंसेक्ट में या तो क्रॉप पेस्ट पढ़कर जाते हैं या हम मॉर्फोलॉजी देखकर चले जाते हैं, क्लासिफिकेशन देखकर चले जाते हैं। ये केमिकल वाला पार्ट, इंटरैक्शन वाला पार्ट, ये हम थोड़ा कम ही देखकर जाते हैं। सो, उस पॉइंट ऑफ व्यू से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास है। तो आंसर बेशक चीटिंग कर लीजिए, लेकिन क्वेश्चंस ध्यान से पढ़िए और आगे के लिए अपने मेन एग्जाम के लिए इसको ज़रूर याद रखिएगा, राइट। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 13 पर। Biological control is likely to be most effective when the predators और पैरासाइट हैज। बायोलॉजिकल कंट्रोल कब इफेक्टिव होता है? जब प्रीडेटर और पैरासाइट की लॉन्ग लाइफ साइकिल होती है, wide range of preference host होती है, यानी कि वो बहुत सारे होस्ट पर जो है प्रीफर करते हैं फीड करना, हाई रिप्रोडक्टिव रेट होता है, यानी कि जब वो बहुत जल्दी जल्दी रिप्रोड्यूस करते हैं, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो आंसर क्या होगा? High reproductive rate. जब इनका रिप्रोडक्टिव रेट अच्छा होगा, यानी कि इनकी पॉपुलेशन अच्छी होगी, तभी ये बायो कंट्रोल जो है हो पाएगा। ठीक है, अगर प्रे बहुत कम है, है ना, प्रिडेटर बहुत अच्छी क्वांटिटी में है, तो क्या होगा? प्रिडेटर भूखा मरेगा भाई, उसको दो चार जो है उनको तो दो चार खा लेंगे, बाकी लोग क्या करेंगे? तो इसमें भी जो इनका काम नहीं चलेगा। अगर प्रे बहुत ज़्यादा है, प्रिडेटर कम है, तो क्या होगा? तो प्रिडेटर कितने प्रे को खा लेगा, उसको कंट्रोल नहीं कर पाएगा। तो दोनों का ही रेट ऑफ रिप्रोडक्शन जो है अच्छा होना चाहिए, सो that इनकी पॉपुलेशन जो है इक्विलिब्रियम में आ सके, बैलेंस्ड फॉर्म में आ सके, राइट। चलिए, which insect order contains species that are important pest of domestic animals? Domestic animals जैसे हमारे डॉग्स हैं, कैट्स हैं, बफेलो है, तो डोमेस्टिक एनिमल्स के जो है इम्पॉर्टेंट पेस्ट होते हैं ये जो इस ऑर्डर से इंसेक्ट्स बिलोंग करते हैं। तो ये ऑर्डर कौन सा है? ये ऑर्डर है Diptera and Thysanoptera order. Okay, तो डिप्ट्रा और फाइथ्रिट्रिप, okay sorry, so what is Thysanoptera, ठीक है। सो ये जो दो ऑर्डर है इनके जो ऑर्गेनिजम्स हैं इसमें कौन से आते हैं? आपकी जनरली फ्लाइज आती हैं, ठीक है, फ्लाइज एंड स्यूडो फ्लाइज। तो ये जो ऑर्डर है इनमें they are important pest of your animals, जो भी आपके डोमेस्टिक एनिमल्स होते हैं। तो आंसर क्या है? C is the answer.
चलिए, which control strategy is likely to have greatest impact on non-target organism? देखिए, हम कंट्रोल के लिए काफ़ी चीज़ें यूज़ करते हैं, बायोलॉजिकल कंट्रोल भी यूज़ करते हैं, फिजिकल कंट्रोल यूज़ करते हैं, केमिकल कंट्रोल यूज़ करते हैं, लेकिन किस कंट्रोल में नॉन टारगेट ऑर्गेनिज्म पर इफेक्ट सबसे ज़्यादा होता है? नॉन टारगेट एनिमल मतलब मारना चाहता था मैं ए को और गलती से बी भी मर गया, तो ये क्या है? नॉन टारगेट ऑर्गेनिज्म है। तो नॉन टारगेट ऑर्गेनिज्म सबसे ज़्यादा किस में मरते हैं? किस में मरते हैं non target organisms? Chemical control में, ठीक है। तो केमिकल कंट्रोल में जो है, मान लीजिए आपने आ, कोई भी कॉन्टैक्ट हर्बिसाइड, हर्बिसाइड नहीं, इंसेक्टिसाइड यूज़ किया है। अब मैंने उसको यूज़ किया था वाइट फ्लाई के लिए, लेकिन कोई और फ्लाई अगर बेचारी उस क्रॉप पर आ जाती है भूले भटके और उस पर फीड करती है तो बेचारी को उसको भी मरना पड़ जाता है। तो नॉन टारगेट ऑर्गेनिजम्स जो है केमिकल कंट्रोल में सबसे ज़्यादा मरते हैं। So A will be your answer. Which insect order is mostly closely related to Diptera? Diptera order यानी कि जिसमें आपके फ्लाइज आती हैं, इनमें से कौन सा ऑर्डर है जो डिप्ट्रा ऑर्डर के जो है मोस्ट क्लोजली रिलेटेड है, उसके आसपास के जो है ऑर्गेनिजम्स इसमें होते हैं। तो कौन सा है ये? हिमनोप्ट्रा ऑर्डर है। हिमनोप्ट्रा ऑर्डर में कौन से आपके इंसेक्ट्स आते हैं? आपकी बीज आती है, वास्प आते हैं, तो ये आपके हिमनोप्ट्रा ऑर्डर में आते हैं। तो बेसिकली ये भी फ्लाइज जैसे ही हैं, just they sting and they have other functions, लेकिन ये काफ़ी मिलते जुलते ऑर्गेनिज्म हैं आपकी फ्लाइज से। तो ये जो है डिप्ट्रा ऑर्डर से क्लोजली रिलेटेड है, which is called Hymenoptera order, right. चलिए, to which class of arthropods do lobsters and shrimps belong to? Arthropoda की कौन सी क्लास से लॉबस्टर्स और श्रिम्प्स बिलोंग करते हैं? क्रस्टेशिया, अरैक्निडा, मायरापोडा और Xiphosura. In which order they belongs to? तो they belongs to Crustacea order. किससे बिलोंग करते हैं? क्रस्टेशिया ऑर्डर से बिलोंग करते हैं। तो आपके जो लॉबस्टर्स हैं उन पर जैसे क्रस्ट जमी हुई होती है ना, तो they are very hard and shiny from the upper side, तो ये क्रस्टेशिया ऑर्डर से बिलोंग करते हैं, राइट। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर।
The order Hemiptera contains, order Hemiptera, तो हेमिप्टेरा ऑर्डर में कौन से कौन से आते हैं? देखिए क्लासिफिकेशन हम पूरी आपकी FCI वाली क्लास में कर चुके हैं, तो I hope ये वाले क्वेश्चन आपको जो है आने चाहिए। हेमिप्टेरा ऑर्डर में कौन से कौन से ऑर्गेनिजम्स आते हैं? आपके बेड बग्स हैं और स्टिंग बग्स हैं, ये हेमिप्टेरा ऑर्डर में आते हैं। तो हेमी का मतलब होता है आधा, है ना। तो हेमिप्टेरा ऑर्डर में क्या होता है, इनके विंग्स जो है आधे इलाइट्रा टाइप के होते हैं, आधे जो है हार्ड होते हैं, लेकिन आधा मेम्ब्रेनस टाइप का होता है। तो इनमें जो है हम ने इनका नाम क्या रखा, हेमिप्टेरा रखा। हेमिप्टेरा ऑर्डर में आपके स्टिंग बग्स और बेड बग्स आते हैं। तो बग्स बेसिकली जो है आपके हेमिप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं। So A will be your answer. चलिए question number 19, which order is not holometabolous? कौन सा ऑर्डर होलोमेटाबोलस नहीं है? होलोमेटाबोलस का क्या मतलब है? जिनमें मेटामॉर्फोसिस प्रेजेंट होती है उनको होलोमेटाबोलस कहते हैं। तो किसमें जो है मेटामॉर्फोसिस नहीं होती है? सिफोनेप्ट्रा में, थाइसेनोप्ट्रा में, हिमनोप्ट्रा में और न्यूरोप्ट्रा में। इनमें से कौन सा ऑर्डर है जिसमें होलोमेटाबोलस नहीं होते? They are not holometabolous. Holometabolous कौन से होते हैं? जिनमें मेटामॉर्फोसिस प्रेजेंट होती है उनको होलोमेटाबोलस बोला जाता है। तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा आपका सॉरी ए। तो ए जो है आपका आंसर होगा स्फेनोप्ट्रा। तो सिनो, ये आपका जो ऑर्डर है इसमें मेटामॉर्फोसिस जो है प्रेजेंट नहीं होती है। तो यानी कि इसके जो यंग वंस हैं, जो इसके बच्चे हैं, बेबीज हैं, वो एडल्ट जैसे दिखते हैं। तो इसमें बहुत ज़्यादा मेटामॉर्फोसिस प्रेजेंट नहीं होती है। So A will be your answer. चलिए, which order is exclusively herbivorous? इनमें से कौन सा ऑर्डर है जो एक्सक्लूसिवली हर्बीवोरस है? यानी कि ऐसा ऑर्डर जिसके सभी जितने भी इंसेक्ट उसमें हैं वो सभी प्लांट्स पर फीड करते हैं, शुद्ध शाकाहारी है, नॉन वेज बिल्कुल नहीं खाते हैं ना, तो ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करते हैं। तो कौन सा ऑर्डर है भाई जो ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करता है? फटाफट से बताइए। ट्राइकोप्ट्रा है, फैसेप्टोडिया है, और ओडोनाटा है या फिर थाइसेनोप्ट्रा है। सो, यहाँ पर क्या होगा आंसर? ट्राइकोप्ट्रा। ट्राइकोप्ट्रा जो ऑर्डर है ये एक्सक्लूसिवली हर्बीवोरस है, यानी कि इसके जितने भी मेंबर्स हैं वो केवल प्लांट पर फीड करते हैं। So answer is Trichoptera.
चलिए अगला question, question number 21, which order is exclusively parasitic? कौन सा ऑर्डर है जो एक्सक्लूसिवली पैरासिटिक है? डिप्लूरा है, जोरैप्टर है, फाइथेरेप्ट्रा है या डिप्ट्रा है? Which order is exclusively parasitic? कौन सा इनमें से ऑर्डर है जो एक्सक्लूसिवली पैरासाइट है, यानी कि इसमें जो है ऑर्गेनिज्म पैरासाइट होते हैं, बताइए। So the answer is D, Diptera order, यानी कि जो आपकी फ्लाइज का ऑर्डर है, तो फ्लाइज जो है आपकी एक्सक्लूसिवली पैरासिटिक इन नेचर होती हैं। So D will be your answer, Diptera order is exclusively parasitic. भैया मैं एगिटेरियन हूँ, एग्स खाती हूँ, तो वो अब देख लीजिए आप नॉन वेज में काउंट करते हैं कि नहीं करते हैं, राइट। चलो, sucking mouth parts are not found in, sucking type of mouth parts इनमें से किस में नहीं मिलते हैं? फ्लाइज में, लाइस में, फ्लीज में या फिर आंट्स में? फ्लीज, फ्लाइज, लाइस और आंट, किस में sucking type of mouth parts नहीं मिलते हैं? तो किस में नहीं मिलते हैं आप सभी को पता होगा, ये तो आंसर क्या होगा? आंट्स। आंट्स के पास sucking type of mouth parts नहीं होते, ये सॉलिड फूड पर फीड करती हैं। चीनी पर भी खूब आती है हमारी आंट्स तो, है ना, तो ये जो है आपके सॉलिड फूड्स पर बिलोंग करती है, तो इसमें sucking type of mouth part नहीं होते हैं। So D will be your answer. All ametabolous insects are, ametabolous insects जो है प्रीडेटर होते हैं, सभी इंसेक्ट इसके प्रीडेटर होते हैं, या फिर सभी इंसेक्ट इसके विंगलेस होते हैं, या फिर एंडोगैनाथस होते हैं, या ऑल ऑफ द अबव। तो ए मेटाबोलस यानी कि जिनमें मेटामॉर्फोसिस प्रेजेंट नहीं होता, ये इंसेक्ट जनरली क्या होते हैं? विंगलेस होते हैं, इनमें विंग्स प्रेजेंट नहीं होते हैं, ठीक है, तो ये विंगलेस इंसेक्ट होते हैं। Then what is endognathous? Endognathous, देखिए ग्नाथस का मतलब होता है जॉ। तो हम लोगों का जो हमने टाइप ऑफ हेड्स बनाए पढ़े थे, प्रोगेनाथस, सिफेलोगेनाथस, ये सब क्या थे? ये जॉ की पोजीशन के बेसिस पर थे। एंडोगेनाथस यानी कि अंदर की तरफ जो इनका जॉ होता है तो इनको एंडोगेनाथस कहते हैं, ठीक है। चलिए, so B will be your answer. चलिए question number 24, immature of neuro Neuroptera would be classified as immature Neuroptera, यानी कि जो मेंबर्स न्यूरोप्टेरा ऑर्डर के हैं जो इमेच्योर हैं, अभी एडल्ट नहीं बने हैं, राइट, तो ये स्कैवेंजर्स होते हैं, पैरासिटिक होते हैं, हर्बीवोरस होते हैं या प्रीडेटर्स होते हैं, क्या होते हैं ये?
Scavengers, parasite, herbivorous और predators. So the answer is predators. ये जो न्यूरोस्पोरा के बच्चे हैं ये बड़े ही बदमाश हैं, छोटे-छोटे हैं लेकिन प्रीडेटर्स हैं, यानी कि दूसरों को मार कर खाना पसंद करते हैं। So D will be your answer. चलिए question number 25, What do you, uh, what do the orders Mentoid, uh, Mantodea, Dermaptera and Isoptera have in common? इन सभी, uh, जो ऑर्डर्स हैं इनमें कॉमन क्या है कि सभी विंगलेस हैं, यानी कि किसी भी ऑर्डर में इंसेक्ट्स के पास विंग्स प्रेजेंट नहीं होते हैं। Chewing type of mouth part, सभी के पास chewing type of mouth part होता है। हर्बीवोरी है, सभी लोग एनिमल, अ, प्लांट्स पर फीड करते हैं, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो क्या इनमें जो है कॉमन है? कॉमन है कि इन सभी के जो माउथ पार्ट्स हैं वो च्यूइंग टाइप के हैं, यानी कि सभी सॉलिड फूड पर ही जो है फीड करते हैं। So chewing type of mouth part देखने को मिलते हैं इन तीनों टाइप के ऑर्डर्स में। So B will be your answer. चलिए, which insect order is most commonly, uh, closely related to Dermaptera order? Dermaptera order से कौन सा ऑर्डर है जो क्लोजली रिलेटेड है? हिमनोप्टेरा है, ऑर्थोप्टेरा है, प्लिकोप्टेरा है या थाइसेनोयूरा है? Which order is closely related to Dermaptera order? Hymenoptera, Orthoptera, Plecoptera या फिर थाइसेनोयूरा? क्या होगा इसका answer? So the answer will be D, Thysanura. Thysanura में कौन-कौन आता है? थाइसेनोयूरा में आपकी सिल्वर फिश आती है, राइट? तो थाइसेनोयूरा के जो आपके इंसेक्ट है वो डर्मेप्टेरा ऑर्डर के जो इंसेक्ट है इनसे क्लोजली रिलेटेड है, मतलब कुछ सिमिलैरिटीज इनमें पाई जाती है। चलिए बच्चे, IFFCO में कोई ज़्यादा वैकेंसीज नहीं रहती है, 3 4 5 बस 7 बस, इससे ज़्यादा नहीं जाती है IFFCO की वैकेंसीज, क्योंकि इनका ऑलमोस्ट हर साल होता है, मतलब एक आधी साल बीच में कोई स्किप हो जाए अलग बात है, ऑलमोस्ट इनका हर साल होता है। तो 3 4 5 मैक्सिमम 7, इससे ज़्यादा वैकेंसीज नहीं होती हैं। तो let's see कि इस बार ये कितनी वैकेंसीज रिलीज़ करते हैं। इनका प्रॉब्लम ये है कि ये एग्ज़ाम लेने के बाद वैकेंसीज बताते हैं, इससे पहले नहीं बताते हैं। तो कट ऑफ को भी जो है इतना हम ध्यान से मॉनिटर नहीं कर पाते पहले कि कितना जा सकता है, बट येस हाई जाता है क्योंकि इसका एग्ज़ाम जो है इजी आता है, क्योंकि ये बहुत कम टाइम में आपसे बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस करवाते हैं, तो एग्ज़ाम लेवल इजी ही रहता है। चलिए Which arthropod have chelicerae, spiders, shrimps, millipedes और नन ऑफ द अबव। कौन से आर्थ्रोपोड्स के पास कैलिसरी होती है? स्पाइडर्स, श्रिम्प, मेलिपिडिस और ऑल ऑफ द अबव। चलो एक आधा क्वेश्चन तो खुद कर लो भाई, आज वैसे भी मैम ने सारे आंसर्स बता दिए हैं, है ना। हाँ, मेंस में बच्चे ये I guess 10 times easily लेते होंगे जो भी इनकी वैकेंसीज हैं, या इवन मोर देन दैट। ठीक है, क्या होगा इसका आंसर बताइए? आंसर होगा इसका ए, स्पाइडर्स। ठीक है, तो स्पाइडर्स इसका आंसर होगा। तो कैलिसरी क्या होती है? अपेंडेजेस होती है, but some different kind of appendages होती है जो माउथ पार्ट्स के सामने से घूम कर आती हैं and they have some claws. तो ये जो है स्पाइडर में देखने को मिलता है, श्रिम्प्स में नहीं होता है। एंड मेलिपिडिस, मेलिपिडिस यानी कि उनके पास बहुत सारी लेग्स होती हैं। तो जैसे कान खजूरा है वो मेलिपिडिस में आता है, जिनके पास बहुत सारी लेग्स होती हैं। ऑल ऑफ द अबव तो को तो समझाने की जरूरत है ही नहीं। सो आंसर क्या होगा? ए जो है आपका आंसर होगा। The order Orthoptera contains, order Orthoptera में कौन से कौन से इंसेक्ट्स आते हैं? तो ऑर्थोप्टेरा में आपके क्रिकेट्स और ग्रास होपर्स आते हैं जो इधर उधर उछलते घूमते रहते हैं। और सबसे पहले ऑफ कोर्स हमने क्लासिफिकेशन की शुरुआत ही ऑर्थोप्टेरा ऑर्डर से की थी, तो ये तो आप सभी लोगों को याद होगा। ऑर्थोप्टेरा ऑर्डर से कौन बिलोंग करता है? क्रिकेट्स और ग्रास होपर बिलोंग करते हैं। चलिए, Which characteristic would not be found in Onychophora? Onychophora में कौन सी कैरेक्टरिस्टिक नहीं देखने को मिलती है? One pair of antenna, three tagmata, jointed legs with claws और सेगमेंटेड बॉडी। तो देखिए सभी इंसेक्ट्स में हम देखते हैं कि सेगमेंटेड बॉडी होती है, यानी कि उनकी बॉडी जो है सेगमेंट्स में डिवाइड होती है, लेकिन ऑनिकोफोरा में सेगमेंटेड बॉडी नहीं मिलती है and it is important one, काफी अलग है दूसरों से, तो इसको याद रखिएगा। ऑनिकोफोरा में ऐसा होता है कि उनमें सेगमेंटेड बॉडी जो है नहीं मिलती है।
Then the last question of the quiz, which order is exclusively hematophagous? Hematophagous यानी कि ब्लड फीडर, हिमा मीन्स ब्लड, ठीक है, तो हिमेटोफीडर्स है यानी कि केवल ब्लड पर फीड करते हैं, इन्हें खून पीना बहुत पसंद है, डेमन फैमिली से बिलोंग करते हैं। तो ये कौन से इंसेक्ट है? सिफेनोप्टेरा है, थाइसेनोप्टेरा है, फेजिमिडा है या हिमनोप्टेरा है? Which are these insects? तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा, sorry, A will be your answer. Siphonaptera order से जो ये बिलोंग करते हैं इंसेक्ट्स, ये ब्लड फीडर्स होते हैं। That's all for today. आज के लिए इतना ही। 30 क्वेश्चन थे, थोड़ा सा लेवल अलग कह सकते हैं या डिफिकल्ट कह सकते हैं। और सबसे अच्छी बात आज आप लोगों के लिए ये रही थी कि आंसर्स आप लोगों को ऑलरेडी मिल रहे थे, but exam point of view से इम्पॉर्टेंट है, काफ़ी कम हम इन चीज़ों के बारे में बात करते हैं, तो क्विज को ज़रूर जो है याद रखिएगा। क्लास पसंद आई हो तो क्लास को लाइक ज़रूर कीजिएगा and share it with your friends, और अपने फ्रेंड्स के साथ जो है शेयर कीजिएगा। अगर आप कोई भी test series, e books, e notes लेना चाहें तो अड्डा 24/7 की साइट से ले सकते हैं। 22% का आपका इसमें ऑफ मिलता है अगर आप कोड यूज़ करते हैं Y448, लेकिन 8 के साथ इसमें S भी लगाना है जब भी आप कोई नोट्स या टेस्ट सीरीज लेते हैं। चलिए चलते हैं एक बारी आपके अड्डा के टूर पर कि अड्डा के टूर पर हमें क्या कुछ देखने को मिलता है, राइट। तो चलिए, जैसे ही आप अड्डा की साइट खोलेंगे आपको आपकी साइट इस तरीके की दिखाई देगी। तो कैसे आपको इसमें नेविगेशन करना है, अपना जो हमारी काम की चीज़ है वो हमें कहाँ मिलेगी, कैसे मिलेगी। तो जैसे ही आप इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे यहाँ पर आपको एग्रीकल्चर मिलेगा, ठीक है। जैसे ही यहाँ आप एग्रीकल्चर पे क्लिक करेंगे, या तो यहाँ से आप देख सकते हैं जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, या फिर नीचे कोने में जाकर देखेंगे तो यहाँ दिखेगा व्यू ऑल एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स। तो जब आप एग्रीकल्चर के सारे बैचेस देखेंगे, यहाँ पर आप बैचेस देख सकते हैं, लाइव बैचेस कौन से कौन से चल रहे हैं। महापैक तो आपका है ही, बाकी आपका IBPS SO pre and mains, केवल मेंस, जो आपका FCI टेक्निकल मेंस है, FCI का भी दोनों है, प्री मेंस अलग है, मेंस अलग है, ICAR का क्रैश कोर्स चल रहा है। तो जो भी सब्जेक्ट से रिलेटेड जो भी आप प्रिपरेशन कर रहे हैं ना कि मुझे इस जो है एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो वो आपको यहाँ पर दिखाई देते हैं विद द प्राइसेस। जैसे ही आप इन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ये भी पता चलता है कि इसके बैच के अंदर क्या-क्या है। तो इस बैच की वैलिडिटी देखिए 12 महीने के लिए है, 120 घंटे की आपकी क्लासेस है, क्या-क्या इसमें जो है कवर हो रहा है, रीजनिंग हो रही है, एग्रीकल्चर हो रहा है, इंग्लिश हो रहा है, कौन सा टीचर का स्टडी प्लान क्या है। जैसे कि आपको देखना है मैम मीनाक्षी मैम की क्लास मुझे पढ़नी है तो मीनाक्षी मैम की क्लास कहाँ है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का ये क्वेश्चन होता है। महापैक है तो उसमें सारी क्लासेस दिखती हैं, मैम आपकी क्लास कितने बजे है, है ना। तो ये आप यहाँ स्टडी प्लान में जाके देख सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ स्टडी प्लान को ओपन करेंगे आपको स्टडी प्लान दिख जाएगा, हम entomology की कौन सी डेट में कौन सी क्लास कर रहे हैं, टाइम स्लॉट क्या है, 4 से 5 है, तो ये सब कुछ आप यहाँ पर स्टडी प्लान में देख सकते हैं। ठीक है, अगर आपको लगे कि आपके यूज़ का है और आपकी तैयारी के लिए बेहतर है तो यहाँ पर आप बाय now पर क्लिक करेंगे, एक विंडो पॉपअप होती है, इस विंडो में आपको टाइप करना है Y448। जैसे ही Y448 को अप्लाई करेंगे इसके प्राइस में आपको 77% का डिस्काउंट मिल जाएगा। यानी कि जहां इसका ये 16,000 का प्राइस था वहीं आपको ये तीन हज़ार छः सौ, अ, सेवेंटी नाइन को क्या कहेंगे I don't know, तो ऑलमोस्ट जो है आपको बेसिकली, अ, 3600 का ये पड़ेगा। ठीक है, तो चलिए आज की इन्फॉर्मेशन के लिए इतना ही। कल फिर मिलते हैं और कुछ नए क्वेश्चंस के साथ। Be prepared and do attend the class. Goodbye, take care and have a nice day. क्या एग्जाम्पल चाहिए बच्चे आपको? Vijay Maurya, which example do you want me? क्या एग्जाम्पल चाहिए? नहीं भाई, मैं किसी सिविल की प्रिपरेशन नहीं करी। मेरी हाइट देख के लग रहा है कि मैं सिविल्स में जा सकती हूँ कहीं पे। तो बात ये है, I am interested in teaching, इसीलिए मैं मास्टर्स और पीएचडी कर रही थी क्योंकि मैं टीचिंग में इंटरेस्टेड थी। मुझे टीचिंग करना बहुत पसंद है। So I am not preparing for like banking और एनीथिंग। मुझे बच्चों को पढ़ाना पसंद है, इसीलिए मैं इसी प्रोफेशन में रहना चाहती हूँ। ठीक है, तो जब तक आप लोगों के साथ हूँ आप लोग पढ़ लीजिए, मज़े ले लीजिए मेरी, अ, टैलेंट का, कह सकते हैं हम लोग, है ना। तो नहीं भाई, मैं आपकी IFFCO के मेंस का अब क्लासेस नहीं होंगी। ऑफ कोर्स बच्चे, आज आप लोगों का एग्ज़ाम हो जाएगा, उसके बाद आप क्लासेस का क्या करने वाले हैं। तो मेंस की क्लासेस जो है अब नहीं होंगी क्योंकि आपकी जो क्लासेस हैं वो वैसे तो सिलेबस आपका ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, जो एक आधा बच रहा था या किसी टीचर को कुछ याद आ रहा था तो वो चल रही थी आपकी, लेकिन एग्ज़ाम के बाद आपकी कोई नई क्लासेस नहीं होंगी। लेकिन जब तक आपके पास वैलिडिटी है तब तक उसमें जो भी टॉपिक्स करवाए हैं वो आप दोबारा देख पाएंगे। ठीक है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है बच्चे आपके IFFCO में, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, there is no negative marking in IFFCO, क्योंकि ये बहुत कम टाइम में आपसे बहुत सारे क्वेश्चंस लेते हैं, तो ये आपको नेगेटिव मार्किंग से जो है रिहाई दे देते हैं। तो IFFCO के एग्जाम में आपकी कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। ओके, चलिए, have a good day and good bye.